हेलो गाइस, welcome है आप सभी का एक बार फिर से इस यूट्यूब चैनल पे। हमने क्लास नाइन्थ के चैप्टर्स को कवर करना स्टार्ट किया था। लास्ट वीडियो में exercise 2.1 and chapter number 2 of class ninth polynomials के हमने कुछ टर्मिनोलॉजीज पे बात करी थी, उसका इंट्रोडक्शन हमने देख लिया था, किस बेस पे वो चैप्टर चलने वाला है हमने वो चीजें देख ली थी। आज हम दो चीजों पे बात करने वाले हैं गाइस। जो हमारा पहला टॉपिक रहेगा वो रहेगा कि किसी एक पर्टिकुलर न्यूमेरिकल वैल्यू पे या फिर किसी भी एक पर्टिकुलर वैल्यू पे एक पूरे एक्सप्रेशन की या फिर एक पूरे पॉलिनोमियल का आंसर क्या निकल के आता है, कैसे हम उसे निकालते हैं, है ना। दूसरी चीज जिस पे हम बात करने वाले हैं कि पॉलिनोमियल के जीरोस का मतलब क्या होता है, है ना। What is a zero of a polynomial. अगर क्वेश्चन में दिया जाता है फाइंड द जीरोस ऑफ ये ये पॉलिनोमियल, तो सर जीरोस का मतलब क्या होता है, कैसे हम इसे निकालते हैं पॉलिनोमियल से। तो इन्हीं दो चीजों पे, इन्हीं दो कंसेप्ट्स पे बेस एक्सरसाइज 2.2 भी हम कवर करेंगे आज ही। तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास के साथ बिना टाइम वेस्ट करें। तो गाइस पहली जो इस चैप्टर ने भसड़ मचा रखी है हमारे सामने कि एक पर्टिकुलर वैल्यू पे पॉलिनोमियल की वैल्यू होगी क्या, है ना। तो थोड़ा आपको एग्जांपल से मैं क्लियर करता हूं कि सर मैं बोलना क्या चाह रहा हूं। सपोज एक पॉलिनोमियल दे रखा है पी एक्स। पी एक्स कुछ नहीं है सर, बस डिनोशन है पॉलिनोमियल की, है ना। मैं अभी समझाता हूं इसका मतलब। सपोज की कोई पॉलिनोमियल दे रखा है five x minus four x square plus three. Clear है गाइस? जैसा कि हम यहां पर देख रहे हैं, यहां पर भी x है और यहां पर भी x है, तो ये मेरे पास पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल है, है ना। क्लियर है आप सभी को? वन वेरिएबल है। डिग्री आप लोग देख रहे हैं सर, यहां पर जो पावर है x की वो हाईएस्ट टू है। सो ये हम पहले बात कर चुके हैं इसके बारे में, दो डिग्री का पॉलिनोमियल है ये, है ना। तीन टर्म्स है मेरे पास। दो डिग्री का मतलब क्या हो गया सर, हमने बात करी थी लीनियर पॉलिनोमियल की, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की एंड क्यूबिक पॉलिनोमियल की। तो ये पॉलिनोमियल जो है इसकी डिग्री जो है वो टू है, इसमें वेरिएबल की डिग्री टू है, इसलिए ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। क्लियर है सर? और इसमें सर हम आपको ना तीन टर्म्स देखने को मिल रही हैं, एक टर्म ये, दूसरी टर्म ये और तीसरी टर्म ये, है ना। तो इसी के साथ ये हमारा ट्राइनोमियल भी बन जाता है। क्लियर है? काफी आसान चीजें हैं अभी तक। अब सर चीज क्या है, इसमें हमसे बोला क्या गया है क्वेश्चन को, find the value of p x at x is equals to zero, x is equals to minus one and x is equals to two. Clear है? हमको फाइंड करनी है इस पी एक्स की वैल्यू, यानी कि इस पॉलिनोमियल की वैल्यू। अगर मैं यहां पर पी एक्स नहीं भी लिखूंगा तो भी काम मेरा चलेगा सर। क्लियर है? तो मुझे फाइंड करनी है इस पॉलिनोमियल की वैल्यू। ये मेरे को पॉलिनोमियल यहां पर दे रखा है। क्लियर है? Five x minus four x square plus three, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है कब, जब मेरा x की वैल्यू जीरो है, x की वैल्यू माइनस वन है एंड x की वैल्यू टू है। तो सर इसकी तरफ चलते हैं, अपना सॉल्यूशन लिखते हैं।
तो सॉल्यूशन में सर सबसे पहला काम आपको करना है ना कि जो भी मुझे पॉलिनोमियल दे रखा है उसको डिग्री के हिसाब से मैं अरेंज कर लूं। नहीं भी करोगे तो भी आंसर आएगा, लेकिन थोड़ा सिस्टमेटिक करते चलेंगे ना तो ज्यादा हेल्प रहती है, थोड़ा अच्छा सा लगने लगता है ना टीचर को भी, वो भी लगेगा हाँ भाई बच्चा थोड़ा दिमागदार है, थोड़ा सिस्टमेटिक है, है ना। और कुछ नहीं, बस यही रीजन है इसके पीछे। तो सर पॉलिनोमियल जो हमें दे रखा था वो दे रखा था five x minus four x square plus three. Clear है? हम यहां से इसको लिख लेते हैं एक बार। डिग्री डिग्री के हिसाब से अरेंज करने का मतलब क्या होता है ना, जो बड़ी डिग्री है, जो बड़ी पावर है वेरिएबल की, उसको पहले लिख दो, उससे छोटी को उसके बाद लिख दो, सबसे छोटी को उसके बाद लिख दो। क्लियर है? तो सर हम यहाँ पे अपना पॉलिनोमियल को दोबारा से लिखेंगे माइनस फोर एक्स स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे देखिए सबसे बड़ी पावर जो थी ना एक्स की वो टू थी, इसके बाद यहाँ पर एक्स की पावर वन होगी ऑफकोर्स, और यहाँ पे एक्स की पावर जीरो होगी। इसके बारे में हम बात कर चुके हैं, है ना। तो इस ये टर्म हम लिख चुके हैं, इस टर्म के बाद हम फाइव एक्स वाली टर्म लिखेंगे तो प्लस फाइव एक्स, फिर इसके बाद हम ये वाली टर्म लिखेंगे तो प्लस थ्री। कुछ नहीं है सर, कुछ हमारे आंसर पे इससे फर्क नहीं पड़ेगा, बस ये है कि हाँ थोड़ा देखने में अच्छा लग रहा है। सिस्टम जो होता है ना वो ये कहता है कि ऐसे अरेंज होना चाहिए हमारा पॉलिनोमियल, बस और कुछ नहीं है। आप अगर इस चीज को सॉल्व करने जाएंगे तो भी अपने को सेम ही आंसर मिलने वाला है। क्लियर है? तो सर जो हमें वैल्यूज निकालनी है, सबसे पहले हमें दे रखा था at x is equals to zero पे वैल्यू निकालनी है, है ना, x is equals to zero पे। तो सर कुछ नहीं करना, देखो जैसे पॉलिनोमियल है ना, यहाँ पे x की फॉर्म में है, इसलिए हमने इसको ऐसे लिखा था p x is equals to five x minus four x square plus three, इसीलिए लिखा था। इसका मतलब होता है सर फंक्शन, कि जो हमें एक्सप्रेशन दे रखी है ना, जो भी मुझको एक्सप्रेशन दे रखी है वो x की फॉर्म में है, सही है, वो x का फंक्शन है। यानी कि जैसे जैसे मेरा x change करेगा वैसे वैसे मेरे पॉलिनोमियल की वैल्यू भी चेंज करेगी। क्लियर है? तो यहाँ पे देखिए मुझे x की वैल्यू जीरो दे रखी है, मुझे इसके हिसाब से आगे सॉल्व करना है। ठीक है, ये बात अगर आपको ना भी समझ आती है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है सर, बस आप ये लेके चल सकते हो कि जो px है ना वो हमारा डिनोशन के काम आने वाला है पॉलिनोमियल को, और कुछ भी नहीं। ठीक है, इससे एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं। सही है? तो भैया यहाँ देखो वेरिएबल है x, तो अगर मैं x की वैल्यू को चेंज करता रहूंगा तो पॉलिनोमियल की वैल्यू अपने आप ही मेरी चेंज होती रहेगी। क्लियर है ना सर? तो बस वही करना है, x की वैल्यू को जीरो रखना है। तो सर जीरो रखते हैं, माइनस फोर, एक्स की वैल्यू हो गई जीरो का स्क्वायर प्लस फाइव इंटू में x है जीरो प्लस थ्री। क्लियर है? अब जीरो का स्क्वायर तो सर जीरो ही होता है, जीरो इंटू माइनस फोर भी जीरो आएगा, प्लस फाइव इंटू जीरो भी जीरो आएगा, प्लस थ्री। तो at x is equals to zero जो पॉलिनोमियल की वैल्यू है वो थ्री है। क्लियर? सेकंड पार्ट में उसने हमसे बोला सर हमको निकालना है at x equals to minus one. Clear है? अब जो इक्वेशन थी, जो पॉलिनोमियल था, उसको लिखते हैं minus four x square plus five x plus three. Clear है? अब x की वैल्यू क्या हो चुकी है सर, माइनस वन हो चुकी है, है ना। तो कुछ नहीं करना, x की जगह पे बस माइनस वन रख देना है, माइनस वन का square plus five into minus one plus three, बस, ठीक है। माइनस वन का स्क्वायर आपको पता है sir minus into minus plus हो जाने वाला है, तो जो माइनस फोर है उसकी वैल्यू माइनस फोर ही रहेगी। Plus five into minus one कितना हो जाएगा, माइनस फाइव प्लस थ्री, यानी कि minus four minus five plus three, minus nine plus three is equals to minus six हमको इसमें फाइनल आंसर मिलने वाला है। क्लियर है सर? काफी आसान चीज है। थोड़ा यहाँ पे सॉल्व करते हैं नेक्स्ट पार्ट को। नेक्स्ट पार्ट हमें कह रहा था at x equals to two पे फाइंड करो पॉलिनोमियल की वैल्यू, है ना। तो सर कुछ नहीं, टू रख देना है बस x की जगह पे, माइनस फोर इंटू टू का स्क्वायर प्लस फाइव इंटू में टू प्लस थ्री। क्लियर है? माइनस फोर तो है ही, टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है, तो माइनस फोर इंटू फोर कितना हो जाएगा sir, minus sixteen plus five into two ten plus three, minus sixteen plus ten minus six, minus six plus three minus three, है ना। तो आंसर मेरे पास आ गया माइनस थ्री। क्लियर है? यहां से मेरे को लगता है कि मैं आपको समझाने में सफलता प्राप्त कर चुका हूं। <laughs> थोड़ा रामायण वाला कंसेप्ट ज्यादा आ रहा है बातों में। क्या है कि मैं यहाँ पे आपको ये चीज समझा चुका हूँ कि कैसे हमें कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज दी जाएंगी वेरिएबल की, उस पर हमको पूरे पॉलिनोमियल की वैल्यू निकालनी होगी। ये है पहला कंसेप्ट जिसपे मेरे क्वेश्चंस मुझको मिलेंगे एक्सरसाइज 2.2 पे। ये भी एक क्वेश्चन 2.2 का है वैसे, ठीक है। अब सर बात करते हैं कि आपने बात करी थी इंट्रोडक्शन में इस वीडियो के कि जीरोस की बात करी थी, जीरोस क्या होता है, है ना। ये जीरोस की बात बड़ा मस्त सा वर्ड है वैसे, दिक्कत आपको देगा नहीं मेरे को लगता है, काफी आसान चीज है, एक बारी में आपको समझ आ जाएगी। तो हम थोड़ा इसको देखते हुए चलते हैं, मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में एक्सप्लेन कर देता हूँ ये होता क्या है। जैसे इस क्वेश्चन में हमको दे रखा है check whether minus two and two are zeros of polynomial, ये check whether minus two and two are zeros of polynomial x plus two. अब सर जीरोस का मतलब क्या है, तो, तो हम थोड़ा ढूंढने की कोशिश करते हैं, अगर आपको प्रॉपर एक डेफिनेशन में दिखा पाऊं इसकी। जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल का टॉपिक ये है, चलो सर मैं ऐसे ही बता देता हूँ जीरोस क्या होते हैं ना। जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल की हम बात कर रहे हैं, सर एक्चुअली में ना हमको एक पॉलिनोमियल दिया जाएगा, क्लियर है, कोई भी पॉलिनोमियल दिया जा सकता है। सपोज हमको दे दिया गया है p y is equals to y square minus y plus one, है ना। अब जैसे हमने पहले मैंने आपको बताया था पी एक्स था, तो वहां पे जो पॉलिनोमियल था वो एक्स की फॉर्म में था, है ना। यहाँ पे मेरा पॉलिनोमियल y की फॉर्म में है, इसलिए मैंने पी वाई से लिखा है, ताकि जैसे जैसे y की वैल्यू चेंज करेगी पॉलिनोमियल की वैल्यू भी चेंज करती जाएगी, है ना। ऐसा कुछ भी नहीं है, बस डिनोशन है, इसको ज्यादा ध्यान में रखने की जरूरत है नहीं। तो sir p y is equals to y square minus y plus one मेरे पास एक पॉलिनोमियल दे रखा है। क्वेश्चन में मुझसे पूछा जाता है इस पॉलिनोमियल का जीरोस निकाल के दिखाओ। तो कोई सीन नहीं है सर, कुछ ऐसा तगड़ी सी चीज नहीं है। जीरोस का मतलब क्या होता है मैं आपको वो सिंपल सी चीज बता देता हूं। इस पॉलिनोमियल में जीरोस का मतलब क्या होने वाला है, y की ऐसी वैल्यू, ठीक है, y की ऐसी वैल्यू जो py को जीरो बना दे। थोड़ा पेचीदा सा लग रहा होगा, हिंदी में भी राइटिंग तो अच्छी से आ नहीं रहे, तो इसको इग्नोर करते हैं। मतलब क्या है ना सर, हमको दिया जाएगा एक पॉलिनोमियल, ठीक है, कोई भी पॉलिनोमियल दिया जाएगा, बोला जाएगा भैया इसका जीरोस निकाल के दिखाओ। अब जीरोस होता क्या है, तो उसमें जो भी वेरिएबल होगा ना पॉलिनोमियल में, चाहे x हो y हो, है ना, हाथी घोड़ा कुछ भी हो सकता है, उस वेरिएबल की एक ऐसी वैल्यू हमें निकालनी है जो पूरे के पूरे पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो बना दे। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल समझ में नहीं आया होगा, मैं ये मान के चलता हूं, है ना। फॉर एग्जाम्पल सर मैंने ले लिया p x is equals to three x plus four, clear है, थ्री एक्स प्लस फोर मेरा पॉलिनोमियल है, ठीक है। मुझे निकालना है इसका जीरो क्या होगा, इस पॉलिनोमियल का जीरोस क्या होगा, ठीक है। तो सर जीरोस क्या है, यहाँ पे वेरिएबल क्या है, x, तो x की ऐसी वैल्यू, x की ऐसी वैल्यू जो px को, किसको, px को, यानी कि पॉलिनोमियल को, पॉलिनोमियल px को जीरो बना दे। समझ आ रही है? X की ऐसी वैल्यू, x की ऐसी वैल्यू जो पॉलिनोमियल px को जीरो बना दे। है क्या सर? फिर से इसके बारे में एक बार देखते हैं। हमने एग्जाम्पल लिया है यहाँ पे, P x is equals to three x plus four. तो मुझे ना x की एक ऐसी वैल्यू सोचनी है, कोई भी एक ऐसी वैल्यू सोचनी है जो कि थ्री एक्स प्लस फोर को जीरो के इक्वल बना दे। क्लियर है, समझ आई? तो इसके लिए सर सिंपल सा तरीका है अपने पास, करना क्या है, जो भी पॉलिनोमियल दे रखा है ना उसको पहले ही जीरो के इक्वल डाल दो। सही है, अल्टीमेटली हमें जीरो बनाना है ना, फाइनली हमको उसको जीरो बनाना है, तो हम जीरो रख देते हैं पहले ही। जब थ्री एक्स प्लस फोर की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो जो x की वैल्यू मेरे पास निकल के आएगी ना वही मेरा जीरोस होगा। क्लियर है? ऐसा भी समझ सकते हैं कि जब पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो है तो उसके वेरिएबल की जो भी वैल्यू होगी वो मेरा जीरोस होगी। सर क्लियर है? क्या बोल रहा हूं मैं सर, स्टेप्स पे चलते हैं। क्या करना है, जो भी पॉलिनोमियल है ना उसको जीरो के इक्वल रख दो। रख दिया भैया, जीरो के इक्वल रख दिया, बिल्कुल। चलिए अब क्या है ना, यहाँ पे मुझे x की वैल्यू निकाल देनी है, तो x वाली टर्म को इधर ही रहने दो, बाकी सब अगड़म सगड़म को उधर भेज दो। सही है, फिर से x को इधर ही रहने दो, बाकी सब चीजों को उधर भेज दो। तो x की वैल्यू क्या निकल के आती है मेरे पास, माइनस फोर बाय थ्री। तो सर जो ये माइनस फोर बाय थ्री है ना, यही मेरा जीरोस है। क्लियर है, यही मेरा जीरोस है। कैसे? क्योंकि जब मैं पॉलिनोमियल में माइनस फोर बाय थ्री डालूंगा ना इस जगह पे, तो इसका आंसर जीरो आ जाएगा अपने आप। चलो चेक करते हैं, थ्री इंटू में minus four by three plus four, three से थ्री कट गया, माइनस फोर प्लस फोर कितना आ गया, जीरो। सही है, यही चीज है। तो करना क्या है, जो भी पॉलिनोमियल दिया जाएगा, एक और पॉलिनोमियल ले लेते हैं, px is equals to three x minus nineteen दे दिया है ना। अब इसका मुझे क्या निकालना है सर, जीरोज निकालना है। क्या करूंगा, कुछ भी नहीं, थ्री एक्स माइनस नाइनटीन को इक्वल कर दूंगा जीरो के, पहले ही जीरो के इक्वल कर दो सर, ठीक है। यहां से निकाल दो अब x की वैल्यू, तो x वाली टर्म को एक तरफ रहने दो, बाकी सब उधर, अब x को एक तरफ, बाकी सब उधर। तो यहां से x की वैल्यू क्या आई सर, नाइनटीन बाई थ्री। तो नाइनटीन बाई थ्री जो है ना, ये मेरा क्या है, जीरोज है। क्लियर है? अब सर कुछ फन फैक्ट्स हैं इसके बारे में आपको जो बताना चाहता हूँ, कुछ मजेदार सी बातें हैं, देखो ध्यान देना। पॉलिनोमियल की डिग्री इक्वल्स टू किसके इक्वल होगी, नंबर ऑफ जीरोस के। क्लियर है? Number of zeros of polynomial. अरे भैया ये क्या भारी सा कह दिया आपने, ऐसा लग रहा होगा थोड़ा। तो सर कुछ भारी नहीं है, हमने पॉलिनोमियल की डिग्रीज पे बात करी है। तीन तरह के पॉलिनोमियल होते हैं जब हम उनको डिग्री के बेस पे क्लासिफाई करते हैं। लीनियर था, क्वाड्रेटिक था एंड क्यूबिक था। लीनियर का मतलब क्या था? लीनियर का मतलब था जब मेरी डिग्री वन होगी, degree is equals to one, है ना। एग्जाम्पल ले लिया अभी, जैसे लिया थ्री एक्स प्लस फाइव ले लिया, सही है। ये क्या है, मेरा लीनियर है, समझ रहे हो।
लीनियर पॉलिनोमियल है ये, लीनियर पॉलिनोमियल है, तो इसमें नंबर ऑफ जीरोस कितना आने वाला है? इस पॉलिनोमियल के नंबर ऑफ जीरोस जो हैं वो एक ही जीरो आएगा। क्या आएगा sir? Three x plus five is equals to zero रखो, फाइव को उधर ले जाओ माइनस फाइव, फिर x is equals to minus five by three, सिर्फ एक ही जीरो आएगा। लीनियर के बाद आता क्या है हमारा? क्वाड्रेटिक आता है, है ना। क्वाड्रेटिक का क्या सीन होता है सर? डिग्री कितनी होती है? दो, तो नंबर ऑफ जीरोस भी कितने होंगे? दो ही होंगे सर। क्लियर है, समझ आई बात? ये चीज ध्यान रखने की है। क्वाड्रेटिक के बाद आता है क्यूबिक, है ना। क्यूबिक में डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या होती है? Three. So number of zeros जो होंगे वो भी कितने होंगे? थ्री होंगे। क्लियर है, आसान चीज है काफी, है ना। तो अपने को इतना ज्यादा डीप में वैसे जाना नहीं है, ये तो बस मैंने आपको नॉलेज के लिए बता दिया। अब सीधा चलते हैं हम लोग अपनी एक्सरसाइज की तरफ, जो क्वेश्चंस हमारे लिए मैटर करते हैं, जो सर पेपर में आने वाले हैं ना। भाई पेपर ही में तो नंबर लाने हैं, नॉलेज तो लेते रहेंगे। तो ये रही सर हमारी एक्सरसाइज 2.2। पहला क्वेश्चन जैसे आप देख सकते हो, find the value of polynomial 5x minus four x square plus three. ठीक है, अपने ने अपने हमने क्या कर दिया यहाँ से, five x minus four x square plus three, है ना, ये मेरे को पॉलिनोमियल दे रखा है। क्लियर है। तो अब मुझे क्या बोला गया है, find the value of polynomial. इस पॉलिनोमियल की वैल्यू निकालनी है x is equals to zero, x is equals to minus one, x is equals to two, जो कि मैं आपको पहले करवा चुका हूँ, यही क्वेश्चन था। ठीक है, आप पीछे जाके देख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है sir, find P zero, P one, P two for each of the following polynomial. अब इसका मतलब क्या है सर, मैंने आपको बताया था ना, पी वाई है तो पॉलिनोमियल जो है वो वाई की टर्म्स में दिया जाएगा, है ना। पी एक्स है तो पॉलिनोमियल जो है वो एक्स की टर्म्स में दिया जाएगा। तो जैसे जैसे y की वैल्यू चेंज करेगी वैसे वैसे पॉलिनोमियल की वैल्यू चेंज करेगी, जैसे x की वैल्यू चेंज करेगी वैसे वैसे यहाँ पॉलिनोमियल की वैल्यू चेंज करेगी, है ना। तो मुझे कुछ भी नहीं करना सर, जैसे कोई भी पॉलिनोमियल दे रखा है, जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये चीज मुझे दे रखी है क्या, p y is equals to y square minus y plus one, है ना। ये मुझे स्टेटिंग, ये मुझे दे रखा है, तो मुझे कुछ भी नहीं करना, y की जगह पे जीरो रखना है, आंसर निकालना है, फिर y की जगह पे वन रख के आंसर निकालना है, फिर y की जगह पे टू रख के आंसर निकालना है। तो सर इसका क्वेश्चन एक बार हम करके देखते हैं यहीं पे साइड में।
Y square minus y plus one है ना, ये किसके बराबर है, पी वाई के। तो sir at y is equals to zero क्या होगा, y is equals to zero, y की जगह पे जीरो रख दो, जीरो का square minus zero plus one, तो आंसर कहीं ना कहीं क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो फर्स्ट का आंसर हो गया वन। ठीक है, ऐसे अपने को ये सॉल्व करता चलना है बस। क्लियर है। अब y is equals to zero पे हमने कर दिया, सेकंड सीन क्या होने वाला है, अपने को क्वेश्चन में दे रखा है। सेकंड सीन में हम ले लेंगे y equals to one, डाल दो भाई इस इक्वेशन में y equals to one, one का square minus one plus one, तो one minus one plus one कितना आ गया, वन आ गया। सही है। फिर क्या p2 है, मतलब कि y की वैल्यू टू हो रही है। अब यहाँ पे टू डाल दो, तो टू का square minus two plus one, two का स्क्वायर होता है four minus two, two plus one, कितना हो गया, थ्री हो गया। सही है। ऐसे करके हमें इसका आंसर निकालते चलना है। तो मैं आपको यहाँ से इन दो क्वेश्चंस को कर, ये वाले क्वेश्चन को करके दिखाता हूँ, फोर्थ क्वेश्चन को। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा मल्टीप्लिकेशन का झोल सा पड़ रहा है, बाकी सब तो सिमिलर से ही है। फोर्थ क्वेश्चन को करके दिखाता हूँ sir, p x is equals to x minus one x plus one, क्या दिया गया है, p x is equals to x minus one and x plus one. सही है। मुझे किस किस की वैल्यू निकालनी है, मैं सबसे पहले निकाल रहा हूँ पी जीरो की। पी जीरो का मतलब क्या है, at x is equals to zero, है ना, इतना हम लोग समझ चुके हैं इतना। तो फिर क्या करना है सर, पी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी at x is equals to zero, x की, x को जब हमने जीरो से रिप्लेस कर दिया तो यहाँ पे आएगा जीरो। अब इधर भी जीरो से रिप्लेस कर दो, <clears throat> zero minus one zero plus one, सही है। तो minus one into plus one क्या हो जाएगा सर, अल्टीमेटली माइनस वन आ जाएगा आंसर। क्लियर है। पी वन की बात करेंगे, पी वन क्या होने वाला है देखते हैं, x minus one x plus one था ना, तो one minus one and one plus one, सही है। तो वन माइनस वन तो जीरो हो गया, जीरो इंटू टू तो आंसर आएगा जीरो। क्लियर है। थर्ड पार्ट में पी टू था, तो two minus one and x plus one लिखना था, तो टू प्लस वन, सही है। टू माइनस वन वन होता है and two plus one three होता है, तो कितना आ गया थ्री। क्लियर है। काफी आसान चीज थी, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यहाँ से समझ आई होंगी ये चीजें। अब हम थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सर ये क्या बोल रहा है हमसे, थर्ड क्वेश्चन क्या पूछ रहा है ना कि verify whether the following are zeros of polynomial indicated against them. मतलब कि मुझे ये पॉलिनोमियल तो दे दिया, उसके आगे जीरो भी दे दिया, अब मुझे ये चेक करना है क्या ये x की वैल्यू सही में इस पॉलिनोमियल का जीरो है भी या नहीं, है ना, क्या ये px की वैल्यू जीरो बनाता भी है या नहीं। तो सर करते हैं इसको, कुछ क्वेश्चंस करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, बाकी सब काम मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, है ना। आप भी इसको प्रैक्टिस करना, काफी आसान चीजें हैं। पहले हम फर्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट पार्ट हमसे क्या करवाने को कह रहा है, क्वेश्चन थ्री फर्स्ट पार्ट। यहाँ पे हमें जो px की वैल्यू है वो दे रखी है थ्री एक्स प्लस वन, है ना, एंड x की वैल्यू दे रखी है minus one by three. Clear है? तो हमको कुछ नहीं करना सर, x की वैल्यू तो दे रखी है, x की वैल्यू यहाँ पे डाल देनी है और देखना है कि क्या जीरो आता है या नहीं आता। तो थ्री इंटू में minus one by three plus one, three से थ्री तो कट जाएगा, माइनस वन प्लस वन कितना आता है जीरो, जीरो आ गया मतलब कि जी हाँ बिल्कुल ये माइनस वन बाई थ्री जो है वो जीरो है। क्लियर है? ऐसे ही अपने को सारे पार्ट्स इसके करते चलने हैं। मैं आपको एक पार्ट कराता हूँ जो थोड़ा आपको अटपटा सा लगेगा, ये सिक्स्थ पार्ट, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या सीन है, फोर बाय फाइव को चेक करना है ना, तो फाइव एक्स माइनस पाई लिखा हुआ है, फाइव एक्स की जगह पे मैंने लिख दिया फोर बाय फाइव, है ना, माइनस पाई, तो फाइव से फाइव तो कट गया लेकिन फोर माइनस पाई रह गया, तो ये जीरो के इक्वल नहीं आया। क्लियर है? तो सेकंड पार्ट क्या है, x is equals to four by five polynomial का जीरोस नहीं है। सही है? अब जैसे यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर हो गया ना, अब देखो मैंने अभी बताया था कि क्वाड्रेटिक हो गया तो दो जीरोस हैं, तो यहाँ पे दो जीरोस दे रखे हैं, तो हमको दोनों वैल्यूज पे चेक करना है क्या जीरो आता है या नहीं आता है ना। सेम सीन है यहाँ पे, देखना है जीरो आता ही नहीं आता, बिल्कुल वहां यहाँ भी ऐसी, यहाँ भी ऐसी, यहाँ भी ऐसे ही है ना। तो ये चीजें सिंपल है एक्सेप्ट this, यहाँ पे आपको कोई नंबर नहीं दिख रहा है, अल्फाबेट्स में चीजें दे रखी हैं, एल एक्स प्लस एम, है ना। तो इस पे हम थोड़ी बात करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। सिक्स्थ पार्ट की बात कर रहे हैं, पी एक्स जो है वो दे रखा है L X plus M. Clear है? यहां से जो एक्स की वैल्यू है एक बार वो भी चेक कर लेते हैं क्या दे रखी है, माइनस एम अपॉन में एल है, है ना। So x is equals to minus m upon में एल। क्लियर? जी हाँ। तो सर ये चीज क्या है ना, देखो अब इसको ध्यान से देखना, यहाँ पे जो x है ये तो मेरा वेरिएबल है, सही है। लेकिन यहां पर जो भी मेरे ये L है और ये एल एम है ना, L और M, ये मेरा किसकी तरह काम कर रहे हैं, कॉन्स्टेंट्स की तरह काम कर रहे हैं, कॉन्स्टेंट्स, सही है, हैं वो अल्फाबेट, लेकिन यहाँ पे कॉन्स्टेंट्स की तरह काम कर रहे हैं, तो ये चीज आपको समझनी होगी, सही है। तो थोड़ा साफ सफाई पे ध्यान देते हैं तो सर, तो अपने को सर कुछ ज्यादा टेंशन लेनी नहीं है, x की वैल्यू डाल देनी है क्वेश्चन में, बस L लिखा हुआ है, x की वैल्यू है minus m upon L plus m, clear है। L से L cut जाएगा, माइनस एम प्लस एम आ जाएगा, आंसर इसका जीरो आ जाएगा। तो यहाँ से भी दिख रहा है कि जी हाँ बिल्कुल माइनस एम अपॉन एल जो है वो सिक्स्थ पार्ट का जीरोस है, सही है। थर्ड क्वेश्चन, अब हम फोर्थ क्वेश्चन की तरफ आते हैं। सर इसमें हमें क्या बोला गया है, find the zeros of polynomial in each of the following cases, सही है। हमको जीरोस निकालने हैं पॉलिनोमियल के in each of the following cases, मतलब फर्स्ट से लेकर सेवेंथ पार्ट तक दे रखा है, सात पार्ट्स के हमें जीरोस निकालने हैं, सही है। जीरोस निकालने की ट्रिक मैं आपको बता ही चुका हूँ कि जैसे कोई भी पॉलिनोमियल दे रखा है p x is equals to x plus five दे रखा है, तो अपने को कुछ नहीं करना, एक्स प्लस फाइव को जीरो के इक्वल रख देना और एक्स की वैल्यू निकाल देनी है माइनस फाइव। ये हो गया मेरा फर्स्ट का आंसर माइनस फाइव, सही है। सिमिलरली यहाँ पे x minus five को इक्वल जीरो रखना है तो x is equals to क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, क्लियर है, आसान चीजें हैं। सिमिलरली यहाँ पे टू एक्स प्लस फाइव है ना, बस ऐसी करते चलना है। तो मैं आपको थोड़ा यहाँ पे भी दिखा देता हूँ, एक सिस्टम बता देता हूँ थोड़ा सा, है ना, कैसे काम करते चलना है। सर एक क्वेश्चन ले लेते हैं बढ़िया सा, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। फॉर एग्जाम्पल मैंने ले लिया फोर्थ पार्ट, है ना। फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है sir, p x is equals to three x minus two है, सही है। P x is equals to three x minus two मुझे दे रखा है। मुझे क्या करना है, इसका जीरोस निकालना है। तो सर मैं क्या करूंगा, थ्री एक्स माइनस टू को रख दूंगा जीरो के बराबर, सही है। यहाँ पे लगा दो इंप्लाइज that, इससे थोड़ा क्वेश्चन सुंदरता में आ जाता है, तो टीचर का ध्यान बढ़िया से आता है क्वेश्चन के ऊपर, है ना। नंबर क्या पता आधा एक नंबर एक्स्ट्रा दे भी दे अगर तुम साफ सुथरा करो तो। तो three x minus two is equals to zero कर लिया, यहीं से मुझे अब x की वैल्यू निकालनी है, तो x वाली टर्म को एक तरफ रहने दो, अब सिर्फ x को एक तरफ रहने दो, टू बाई थ्री। तो सर जो जीरोस है वो कितना आ गया, x is equals to two by three. Clear है, सारे क्वेश्चंस ऐसे होने, बस एक अटपटा सा क्वेश्चन मेरे ध्यान में आ रहा है यहाँ पे, सिक्स्थ पार्ट भी है और सेवेंथ पार्ट भी है, तो पहले सिक्स्थ को देखते हैं। सिक्स्थ में क्या दे रखा है ना, हमें p x is equals to a x दे रखा है, जहां पर a जो है वो जीरो के इक्वल नहीं है। क्लियर।
सही है। P x is equals to a x है, ए जो है जीरो के इक्वल नहीं है, क्लियर है। यहां पे मुझे क्या करना है सर, ए एक्स को रख दो जीरो के इक्वल। अब ए तो जीरो के इक्वल नहीं है ना। अब देखो दो नंबर्स मल्टीप्लाई में है, है ना, ए और एक्स दोनों, और उनका आंसर जीरो आ रहा है, तो या तो ए की वैल्यू जीरो है या तो एक्स की वैल्यू जीरो है, ऑब्वियस सी बात है, है ना। क्वेश्चन में बोल दिया ए की वैल्यू जीरो नहीं है, तो सर एक्स की वैल्यू ही तो जीरो होगी ना, क्योंकि जीरो के अपॉन में ए चला जाएगा, अल्टीमेटली एक्स की वैल्यू जीरो है, तो जीरो इसका क्या आ जाएगा, x is equals to zero. Clear है, आसान चीज है ना। सेवेंथ पार्ट की तरफ चलते हैं, अपना लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट पार्ट है इस एक्सरसाइज का, है ना। काफी स्मूथली हम इस एक्सरसाइज को कवर कर चुके हैं। P x is equals to c x plus d लिखा हुआ है, कंडीशन दे रखी है सी जो है नॉट इक्वल टू जीरो है, सी जो है वो रियल नंबर भी है, तो ये तो बकवास बातें हैं, इन पर ध्यान नहीं देते हैं ना। C not equal to zero भी लिखने की जरूरत हमें है नहीं, हम यहाँ से भी अपने आप अज्यूम कर सकते हैं। क्या चीज है sir, c x plus d को इक्वल रख दिया जीरो के, सही है। एक्स वाली टर्म को एक तरफ रहने दिया, बाकी टर्म उधर माइनस डी चली गई। अब एक्स को ऐसी रहने दिया, उधर क्या हो गया माइनस डी अपॉन सी। तो सर एक्स की वैल्यू मुझे क्या मिल गई, माइनस डी अपॉन सी। तो जीरोस क्या आ गया, x is equals to minus d upon c. Clear है, आसान एक्सरसाइज थी, है ना। यहाँ पर हम अपने अपनी एक्सरसाइज को समाप्त करते हैं, श्रद्धांजलि देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे सर, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आप लोगों से, है ना, नई एक्सरसाइज के साथ, 2.3 के कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए बढ़िया एकदम हंसते मुस्कुराते रहो, वीडियोस देखते रहो, है ना, चिल will करो बढ़िया से एकदम। चलो मिलते हैं गाइस।